बिलासपुर के एक आटो चालक मोहमद रफीना शुरक्षा की दिरिस्टी से अपने आटो रिक्षा को मौटिफाई किया है ताकि आटो में सवार होने वले सभारियों वो चालक के बीच उचित दूरी पनी रही मौहमद रफी दी बिलासपुर आटो रिक्षा ओपरेटर यूनिन के परदानवी है जिसके चलते उन्होंने अपने आटो को डैमो की रूप में तयार किया है उन्होंने आटो में ऐसे बवस्ता की है जिसे आटो में बैठने वली दो सवारियां भी एक दूसरे की संपर्क में नहीं आएंगी और ना ही चालक से इनका सीधा संपर्क हो पाएगा महमद रफी ने बताया कि आभी तक एक ही आटो डैमो की रूप में तयार किया गया है प्लासपुर के आटो चालक लंबेस में से आर्थिक मंदी से जूज रहे हैं दीरे दीरे अन्या ओटो में भी इस तर दला नहीं रहा था को हम ने एक प्रयास किया है। जैसे कि ए सोचल डिस्टेंसिंग का है प्लास्टिक का इसमें झोंई स्रख्सित हैं और जो सवारी बैठी की वह भी सॉरक्षित है। तो मतलब सोचल डिस्टेंसी का बिल्कुल दिया रखका कोई सुवारी अपने मतलब आपसमें कोई टच नहीं होगी और हम सेंटाइजे लगाया है सुवारी आती है हाथ हो आध जाते हैं और अंदर बिठाया जाते हैं अगर मास्क को उगाता भी बिठाते हैं वैसे बनना मु